कुशेश्वर स्थान विधानसभा क्षेत्र अंतर्गत सती घाट राजघाट मुख्य मार्ग के सोहरवा घाट चौक कमला नदी पर बने पुल टूट गया है। स्थानीय त्रिभुवन कुमार ने कहा, सती घाट राजघाट मुख्य मार्ग की लड़ाई विगत साल से लड़ रहे हैं। जिस आलोक में बिहार का मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी 2021 विधानसभा उपचुनाव में सड़क का शिलान्यास किया। उसके बाद से संवेदक काम प्रारंभ करने के उपरांत विगत डेढ़ साल होने के बावजूद भी पाँच प्रतिशत काम पूरा नहीं कर सका। संवेदक की संपूर्ण लापरवाही प्रोजेक्ट मैनेजर की तानाशाही की वजह से घटना को अंजाम दिया गया है। इस पुल टूट जाने से जिससे लगभग दस पंचायत और चार जिला का संपर्क टूट गया है। यह सड़क एकमात्र प्रखंड मुख्यालय और जिला मुख्यालय जाने का संसाधन है। हम बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी से पूछना चाहते हैं, ऐसे लापरवाह संवेदक जो आपके पार्टी का सदस्य है, वैसे लोगों को इस कार्य में क्यों लगाए, जिस वजह से घटना का अंजाम आज चरम सीमा पर हुआ है। यह पुल टूट जाने से पूरे क्षेत्र के अंदर त्राहिमाम नचने लगा है। आज क्षेत्र के अंदर किसी को भी इलाज कराने की जरूरत पड़ेगा, आखिर किस मार्ग से जाएगा? किसी को डॉक्यूमेंट्री काम से जिला मुख्यालय जाना हो, प्रखंड मुख्यालय जाना हो तो किस मार्ग से जाएगा? इसमें लगे संवेदक को तुरंत बर्खास्त करें और दोषी अधिकारी पर तुरंत कार्रवाई करें। हम पत्रकार बंधुओं से आग्रह और गुजारिश करना चाहेंगे, हमारी यह आवाज माननीय मुख्यमंत्री तक पहुंचाने का कृपा प्रदान करें, क्योंकि यह एकमात्र सड़क हम लोगों का जीवन जीने का एक माध्यम है। और अविलंब कमला नदी पर पुल निर्माण कार्य प्रारंभ करें, तत्काल डायवर्सन वरना वरना कर यातायात को बहाल करने का कृपा प्रदान करें। यह घटनाक्रम माननीय जिलाधिकारी महोदय को हम सूचना सूचनार्थ करना चाहते हैं, माननीय मुख्यमंत्री महोदय को सूचनार्थ करना चाहते हैं, पथ निर्माण मंत्री को सूचनार्थ करना चाहते हैं और इस सड़क में अधिकारी और संवेदक प्रोजेक्ट मैनेजर को सूचनार्थ करना चाहते हैं। अविलंब यातायात बहाल करने का प्रक्रिया को प्रारंभ करना चाहिए।
नमस्कार। आज कुशेश्वर स्थान विधानसभा से बेहद दुखद सूचना प्राप्त हुआ है। अभी अभी कुछ देर पूर्व सतीघाट राजघाट मुख्य मार्ग के अंतर्गत सोहरबा घाट जो कमला नदी पर बने पुल टूट गया है, जिससे लगभग में पाँच जिला समस्तीपुर, बेगूसराय, खगड़िया, सहरसा और दरभंगा जिला का मुख्य मार्ग का सीधे संपर्क टूट गया है। इस सड़क की मांग को लेकर विगत सालों से लड़ाई और आंदोलन प्रदर्शन किए। उसके उपरांत विधानसभा 21 उपचुनाव में माननीय मुख्यमंत्री महोदय शिलान्यास कार्य करे किए। उसके उपरांत संवेदक जो इस काम को प्रारंभ किए, विगत डेढ़ साल होने के बावजूद भी अभी तक लगभग में पाँच से सात प्रतिशत काम भी पूरा नहीं हो सका, जिस लापरवाही के वजह से यह कमला नदी पे बने बांध टूट गया है पुल। आज यह बांध पुल टूटने से लगभग में 10 पंचायत 15 पंचायत से अधिक और सात से आठ चार से पाँच जिला का संपर्क टूट गया है, त्राहिमाम हो गया है। हम माननीय मुख्यमंत्री महोदय से अनुरोध करना चाहते हैं कि तत्काल इस पर डाइवर्सन बनाकर कार्य को रास्ता को बहाल किया जाए और अविलंब कलेह नदी पर, कमला नदी पर पुल को निर्माण कार्य प्रारंभ करवाया जाए और लापरवाह संवेदक को इस कार्य से हटाया जाए और इसमें संलिप्त अधिकारियों के ऊपर तुरंत कार्रवाई किया जाए। यही हम दरभंगा को जिला के अंतर्गत कुशेश्वर स्थान विधानसभा के तमाम आम आवाम जनताओं के तरफ से हम अनुरोध करना चाहते हैं, विनती करना चाहते हैं कि हमारे भविष्य एकमात्र वह रास्ता है जिससे हम लोगों को जिला मुख्यालय, प्रखंड मुख्यालय जाना होता है। अचानक अभी तबीयत खराब हो जाएगा तब जाने का कोई मार्ग नहीं है, कोई रास्ता नहीं है। हम विनती करना चाहते हैं कि इस पर तुरंत कार्रवाई करें।